बहू, कल सरला के बेटे की शादी है, मुझे जाना पड़ेगा। ऐसा करना, मेरे लिए अच्छी सी साड़ी देख लेना।
हाँ मम्मी जी, मैं देख लूँगी, आप परेशान मत होइए। दादी दादी, मैं भी चलूँगी, मुझे भी अच्छा लगता है शादी में जाना।
ना बाबा ना, तू घर ही में रह, अपनी माँ के साथ जहाँ जाना होगा चली जाना।
दादी, मुझे लेके चलो ना। मम्मी जी, आप आ गई, थोड़ा जल्दी नहीं आ गई आप?
बहू, मेरे लिए चाय बना दे, मेरा सिर दर्द कर रहा है।
ठीक है मम्मी जी, मैं बना के लाती हूँ। मम्मी जी, आपका मूड खराब क्यों लग रहा है? क्या हुआ वहाँ?
क्या हुआ भाग्यवान, बड़ा जल्दी तू आ गई, मुझे मिस कर रही थी क्या? मेरा दिमाग पहले से ही गर्म है, फालतू की बात मुझसे मत करना। क्या हुआ है, बताएगी भी? क्या बताऊं, सरला की दोनों बहुएं कैसे कपड़े पहने थी। ना सिर में पल्लू था, ना सर में पल्लू था, लाज शर्म तो जैसे घोल के पी गई हैं। वहीं ससुर खड़ा था, वहीं जेठ खड़ा था, चटर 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 बताए जा रही थी। गाढ़े कलर की लिपस्टिक लगाई हुई थी, इतना ही होता तो समझ में आता। स्टेज पर ठुमक ठुमक के नाच रही थी और सास ससुर ताली बजा रहे थे।
लो मम्मी जी, चाय पी लो। पापा जी, आपके लिए भी चाय लाऊं?
नहीं बेटा, मैं इस वक्त चाय नहीं पीऊँगा। अरे भाग्यवान, बहू किसी और की, बेटा किसी और का, वो कैसे भी कपड़े पहने, तुझे इससे क्या? कैसा भी डांस करे, तुम्हारा जमाना नहीं रहा, अब जमाना बदल गया है। गवारों जैसी बातें मत कर, जो नहीं बदलेगा ना वो पीछे रह जाएगा। बहू, तू ऐसे कपड़े कभी मत पहनना और ऐसा नाच तो बिल्कुल ही ना नाचना, समझी तू?
दादी, मैं बताऊं, मम्मी जब मामा के यहाँ जाती है तो वो भी वेस्टर्न ड्रेस पहनती है, और मामा की शादी में तो मम्मी ने डांस भी किया था। यहाँ पता नहीं क्यों नहीं करती है। चुप कर नालायक, क्या बात कर रही है? मैं सही तो कह रही हूँ मम्मा, कौन सा झूठ बोल रही हूँ?
तू मायके में जाके वेस्टर्न ड्रेस पहनती है और डांस भी करती है?
हाँ मम्मी जी, मैं पहनती हूँ, क्योंकि आप यहाँ नहीं पहनने देती हैं। मैं अभी पच्चीस साल की ही हूँ, बुढ़ी नहीं हो गई हूँ। मेरे भी कुछ अरमान हैं, मेरे भी कुछ सपने हैं, पर आपको क्या, मेरे सपने तो टूट ही गए यहाँ आने के बाद। मुझे आगे पढ़ना था, पर आपने इजाज़त नहीं दिया। मैं सूट पहनना चाहती थी, उसे भी आपने मना कर दिया। तो बहू क्या करेगी? आप जैसी सास बहू को मजबूर करती है उल्टे सीधे कदम उठाने के लिए।
हाँ माँ, ये बिल्कुल सही कह रही है, मैं भी यही चाहता हूँ। ये अच्छे कपड़े पहने, सुंदर दिखे, मेकअप करे, पर आपको तो साड़ी पसंद है। लेकिन बेटा, मेरे ज़माने में ये सब नहीं था, ऐसे ही कपड़े पहनते थे। बेटा, तू बहू को छूट दे के बहुत बड़ी गलती कर रहा है, पछताएगा तू, मान जा मेरी बात। माँ, क्या तुम मेरा ज़माना मेरा ज़माना लगा रखा है? तुम्हारे ज़माने में तो लड़कियों को पढ़ाया ही नहीं जाता था। हाँ बेटा, नए ज़माने के चोचले हैं, लड़कियाँ थोड़ा पढ़ के आ गई, मनमाना हो गई हैं, टीवी सिनेमा देख के पागल हो गई हैं, अधकट्टे कपड़े पहनने लगी हैं। माँ, तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी एक बेटी होती तो तुम उसे वेस्टर्न ड्रेस पहनाती? हाँ लगता तो है, अगर होती तो क्यों नहीं पहनती? माँ, अपनी बहू को बेटी मान लो ना, सब ठीक हो जाएगा, बस थोड़ा नज़रिया बदलने की देरी है। हाँ सही तो कह रहा है ये, तेरी बहू सारे दिन मम्मी जी मम्मी जी लगी रहती है, सारे दिन तेरे लिए कहीं कुछ कहीं कुछ बना के खिलाती रहती है, कपड़े धोती है, सारे काम करती है, तुझे उसमें अपनी बेटी नहीं नज़र आती है? बहू तू ऐसा कर, आज से साड़ी मत पहनना, सूट पहनना।
तुम लोग सही कह रहे हो, मैं पचास साल पीछे चल रही थी। ज़माने के साथ चलने में ही भलाई है। तू जाए और सूट पहन के आ, मैं देखना चाहती हूँ तू सूट में कैसी लगती है।
जी मम्मी जी। मम्मी जी कैसी लग रही हूँ मैं?
मेरी बहू इन कपड़ों में कितनी खूबसूरत लग रही है। मैं ही पागल थी जो साड़ी पहना रही थी। तू सही कह रही है। और नहीं तो क्या।